क्या तुम सब तैयार हो इस बड़ी चोरी को अंजाम देने के लिए?
अरे हाँ बॉस, हम तो बिल्कुल तैयार हैं। ओए मैं भी तैयार हूँ, मैं भी तैयार हूँ।
तो आ जाओ फिर, रात हो चुकी है और हम चोरी करने वाले हैं। मुझे पता चला है कि यहाँ पर बहुत अमीर अमीर लोग रहते हैं, उनके पास महंगी महंगी गाड़ियां हैं, तो आज हमें उनकी महंगी महंगी गाड़ियां चुरानी है।
Okay boss.
तो आ जाओ देखते हैं। इस घर में तो कचरा लग रहा है, आगे वाले घर में जाएंगे। ये तो किस गरीब का घर है, इसके घर के बाहर तो ना कोई गाड़ी है ना कुछ।
अरे बॉस पीछे देखो, पीछे।
और ये क्या, ये गैराज कैसे खुल गया? और ये क्या, यहाँ पर तो खजाना छुपा हुआ है। KTM Duke, bullet, Ducati, कितनी खतरनाक खतरनाक बाइक है। मुझे लगता है आज का शिकार हमें मिल चुका है। चिंटू तू बाहर देखता रहे, हम इनको चुराएंगे। सबके सब एक एक गाड़ी ले लो, आज तो हमने बहुत ही बड़ा हाथ मारा है। चलो चलो जल्दी निकलो, इन बाइक्स को लेके हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा।
अरे बॉस आज तो हमने बहुत ही लंबा हाथ मार लिया।
हाँ आज तो बहुत ही लंबा हाथ मार लिया, इतनी सारी बाइकें एक साथ मिल गई। जल्दी चलो उससे पहले कि किसी को पता चल जाए। हा हा हा, पता नहीं किसके घर से गाड़ी चुराई, पर वो जनाब बहुत ही अमीर था और अपने गैराज को लॉक करना भूल गया था, इसलिए मुझे यहाँ पर चार चार सुपर बाइक्स मिल चुकी है। ये
A few moments later.
आ, तो गाइस यार अभी यहाँ पर सुबह हो चुकी है। आज तो बहुत ही ज्यादा मजा आ गया यहाँ पर सोकर। लॉस सैंटोस का मौसम हो रखा है बहुत ही ज्यादा बढ़िया। और सुबह सुबह हम क्या करते हैं सबसे पहले? नहीं नहीं नहीं, टॉयलेट नहीं जाते, हम जाकर अपनी बाइकों को चुम्मी देकर आते हैं। अबे सुनचे तू सुबह सुबह इधर क्या कर रहा है?
ओए होए फेंकी भैया क्या हाल है आपके?
अबे चौप इसको समझा, तब देखो जब स्विमिंग पूल के अंदर बैठा रहेगा कभी डूब जाएगा। तो गाइस यार अभी हम फटाफट से चलते हैं अपनी बाइकों को जाकर देखते हैं कितनी प्यारी लग रही है आज हमारी बाइकें। रोज सुबह बाइकों को देखने का मजा अलग ही है। मेरी बाइक्स आ गया मैं, एक सेकंड, मेरी मे, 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 मेरी बाइक क्या है? अरे मेरी आंखें तो ठीक है ना, मेरी सारी की सारी बाइक्स कहाँ चली गई? SHInchan, SHInchan जल्दी मारा, मेरी गाड़ी कहाँ चली गई?
अरे क्या हो गया फ्रैंकी भैया, क्यों रो रहे हो?
अबे SHInchan मेरी बाइक्स कहाँ पर है?
अरे फेंकी भैया इधर ही तो थी, अरे कहाँ चली गई?
अरे SHInchan मेरे साथ मजाक मत कर, मेरी बाइक्स दे।
अरे फेंकी भैया मेरे पास नहीं है, मैं कहाँ से लाऊं?
आ, मेरी बाइक कहाँ चली गई? मेरी बाइक, मेरी प्यारी प्यारी पांच पांच बाइकें मेरी कहाँ चली गई?
अरे फेंकी भैया हमें पास वाले रमेश भैया से पूछना चाहिए।
रुक जाओ मैं पूछ कर आता हूँ, मेरी बाइक कहाँ चली गई? और रमेश, और रमेश मेरी बाइक कहाँ चली गई? रमेश, रमेश मेरी बात सुन, मेरी बाइक कहाँ पर है? आ, आ, क्या हो गया? अरे मेरी बाइक, मेरी चारों सुपर बाइक कहाँ पर है? जल्दी बता। आ, क्या हो गया? अबे क्या नींद में है क्या? उठ जा। अरे मुझे क्या पता तुम्हारी बाइक किधर है, निकल यहाँ से। अरे ऐसा कैसे हो सकता है, मेरी बाइक कहाँ चली गई? चारों की चारों बाइक मेरी गायब हो चुकी है, मेरी चारों सुपर बाइक्स कहाँ चली गई?
अरे फेंकी भैया अब क्या करेंगे?
मुझे नहीं पता क्या करेंगे।
हे भैया हम्म, आराम से उतारना हेलीकॉप्टर को हम्म।
ओए मुन्ना तू टेंशन मत ले मैं आराम से उतारूँगा। ओए ओए साइड हो जाओ जो भी सामने आ रहा है। अबे ये कौन है? ये हेलीकॉप्टर हमारे सर पर उतारोगे क्या?
हे भैया क्या लैंडिंग कराई है? मज़ा आ गया आ जाओ।
ओए मुन्ना तेरा भाई ड्राइवर है ड्राइवर।
हे फ्रैंकलिन हम्म, कैसे हो तुम?
ओए फ्रैंकलिन कैसे हो? ओगी जैक तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो? और ये हेलीकॉप्टर कहाँ से आया? और ये इतना सारा पैसा?
हे भैया सारा पैसा उतार दो।
अरे यहाँ पर इतना सारा पैसा क्यों है? अरे क्यों आए यहाँ पर तुम? क्या तुमने बैंक रॉबरी करी है? ओए फ्रैंकलिन हम तेरे लिए एक खतरनाक सा चैलेंज लेकर आए हैं। यहाँ पर है हमारे पास टोटल 100 मिलियन डॉलर्स और हम तुझे देंगे 15 मिनट। तुझे 15 मिनट में 100 मिलियन डॉलर्स खर्च करने पड़ेंगे।
हे यार हम्म, भैया ने बिल्कुल सही कहा तुम्हें खर्च करने होंगे 100 मिलियन डॉलर्स इन 15 मिनट्स। फ्रैंकलिन क्या तुम कर सकते हो?
क्या 100 मिलियन डॉलर्स 15 मिनट में खर्च करने पड़ेंगे? ये तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है ये मैं कैसे करूँगा? ओए तभी तो ये चैलेंज है। अगर तुमने सारे पैसे खर्च कर दिए तो बढ़िया पर अगर तुमने एक डॉलर भी छोड़ दिया तो 100 मिलियन तुम्हें देने पड़ेंगे हमें। क्या? मैं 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 मैं, मैं कैसे दूँगा? मेरे पास नहीं है।
हे यार फ्रैंकलिन अगर तुम पंद्रह मिनट में सब खर्च कर देते हो तो तुम्हें कुछ नहीं देना पड़ेगा। हम्म।
अरे ये चैलेंज तो बहुत खतरनाक है मैं एक्सेप्ट करता हूँ। फ्रैंकलिन भैया ये चैलेंज करेंगे। अबे SHINChan तू पागल हो गया क्या? अगर हम नहीं कर पाए तो 100 मिलियन डॉलर कैसे देंगे? ओए अब तो देरी हो चुकी है। SHINChan ने एक्सेप्ट कर दिया। तो फ्रैंकलिन तैयार हो जाओ। तुम्हारे 15 मिनट स्टार्ट होने वाले हैं। उससे पहले कुछ बोलना है तो बोल लो। अरे रुको रुको रुको। मेरे पास यहाँ पर कोई गाड़ी नहीं है। मुझे जल्दी से टैक्सी मंगवाने दो फिर टाइम शुरू करना। हेलो टैक्सी जल्दी आओ। ओए तुम्हारी टैक्सी आ चुकी है। टाइमर होता है शुरू। तुम्हारे पास सिर्फ़ पंद्रह मिनट है। 100 मिलियन डॉलर्स खर्च करने के लिए। चलो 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 जल्दी से यहाँ से निकलते हैं। तो गाइस सर पंद्रह मिनट का टाइमर यहाँ पर शुरू हो चुका है। ऑगी और जैक ने मुझे एक खतरनाक सा चैलेंज दे दिया है। 100 मिलियन डॉलर स्पेंड करने का सिर्फ़ पंद्रह मिनट में। टैक्सी हमारे यहाँ पर आ चुकी है। अंकल जल्दी से मुझे कपड़े की दुकान पर ले चलो। अरे बेकी भैया मुझे भी कपड़े चाहिए। हाँ SHINChan तुझे भी कपड़े दिलाऊँगा। और याद रखना पंद्रह मिनट से तुम्हें एक सेकंड भी ज़्यादा नहीं मिलेगा। तुम्हें सारे के सारे पैसे खर्च करने पड़ेंगे। अरे हाँ मैं समझ गया। जल्दी जल्दी चलते हैं जल्दी जल्दी चलते हैं कपड़े की दुकान पर। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो अब हमारे पास इतना ज़्यादा पैसा है तो मैं लॉस सेंटोस की सबसे महँगी दुकान पर आ चुका हूँ। इधर सारी की सारी चीज़ें बहुत ही महँगी मिलती है। हेलो।
ए भिखारी यहाँ पर भीख नहीं मिलेगी। चल चल निकल यहाँ से।
अरे मैं भिखारी नहीं हूँ मैं यहाँ पर कपड़े खरीदने आया हूँ। सारे के सारे कपड़े। ये वाला सूट चाहिए ये वाला भी चाहिए ये वाला भी चाहिए ये वाला भी चाहिए ये वाला भी चाहिए। एक काम करता हूँ आंटी एक काम करो ये सारे के सारे सूट पैक कर दो। अरे बेकी भैया मुझे भी तो चाहिए। अच्छा SHINChan तुझे जो भी चाहिए ले ले। एक सेकंड मैं थोड़ी बहुत चीज़ों को देख रहा हूँ। हम तो ये पूरी की पूरी दुकान खरीद सकते हैं। आंटी ये दुकान कितने की है?
अरे मैं तुम्हें क्यों बताओ।
अरे मुझे खरीदनी है, जल्दी बताओ, मेरे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है।
आ, क्या करूं क्या करूं, ज्यादा प्राइस बता देती हूँ। ये दुकान है दस मिलियन डॉलर्स की।
क्या सिर्फ दस मिलियन? ऑगी, जैक, जल्दी से पेमेंट कर दो, दस मिलियन डॉलर।
ओए ये ले, अभी दस मिलियन देता हूँ।
अरे वाह, ये तो बहुत सारे पैसे। सर आज से आप इस दुकान के ओनर।
अरे थैंक यू थैंक यू. तो गाइस अभी हमने एक खतरनाक सी दुकान यहाँ पर खरीद ली है।
ओए फ्रैंकलिन, तू तो बहुत ही धीरे धीरे कर रहा है, अभी तक तूने सिर्फ दस मिलियन डॉलर्स खर्च किए।
अरे तुम्हारी बात तो सही है, अभी मुझे 90 मिलियन डॉलर्स और खर्च करने। ये कपड़े की दुकान तो बहुत ही ज्यादा सस्ती थी। अरे ऑगी जल्दी बैठ।
ए यार मुझे भूख लगी है, चलो कुछ खाने चलते हैं।
अरे अभी टाइम नहीं है।
ओए मुझे भी भूख लगी है।
अरे फेंकी भैया मुझे भी भूख लगी है। अरे तुम सबको अभी कुछ खाना है। अच्छा ठीक है, जल्दी से खाने चलते हैं, हमारे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है और इनको पता नहीं क्यों खाना खाना है। तो गाइस अगर आप चाहते हो हमारा टाइम थोड़ा बढ़ जाए, मतलब टाइम तो नहीं बढ़ेगा पर स्लो निकलेगा, तो जल्दी से आपको comment करना पड़ेगा स्लो टाइम। अगर आप comment करोगे स्लो टाइम तो हमारा टाइम यार पंद्रह मिनट का धीरे धीरे जाएगा। तो जल्दी जल्दी comment कर दो और हम इनको लेकर चलते हैं खाना खिलाने। तो गाइस अभी मैं इन सबको लेकर आ चुका हूँ कॉफी शॉप पे। अरे तुम जल्दी जल्दी आओ, मेरे पास टाइम बहुत ही कम है, जो खाना है जल्दी खाओ।
बताइए सर आप क्या खाएंगे?
बता shinchan, तुझे क्या खाना है?
अरे फेंकी भैया मुझे तो बड़ा सा आइसक्रीम खानी है।
बड़ा सा आइसक्रीम क्या होता है? आइसक्रीम तो आइसक्रीम होती है।
अरे नहीं फेंकी भैया मुझे आइसक्रीम चाहिए पर बहुत ही ज्यादा बड़ी।
अच्छा ठीक है, shinchan के लिए एक बड़ी सी आइसक्रीम। ओगी तू क्या खाएगा?
ए यार shinchan मुझे भी आइसक्रीम खाने का मन हो रहा है, पर मुझे आइसक्रीम कोन में खाना पसंद है, मैं खाऊंगा कोन वाली आइसक्रीम।
और एक बड़ी कोन वाली आइसक्रीम।
ओए मुझे चाहिए बड़ा सा बर्गर, बड़ा बड़ा बर्गर।
और जैक के लिए एक बड़ा सा बर्गर।
अरे फेंकी भैया आप क्या खाओगे?
अबे मैं कुछ नहीं खाने वाला, तुम जल्दी जल्दी खाओ क्योंकि मुझे अभी बहुत सारा पैसा खर्च करना है और मेरे पास टाइम बहुत ही कम है। अरे जल्दी बनाओ ना।
ओके सर अभी बनाती हूँ।
तुम भी ना मेरा फालतू में टाइम वेस्ट करवा रहे हो, यहाँ पर तो पैसे भी खर्च नहीं होंगे और टाइम भी वेस्ट हो जाएगा।
अरे फेंकी भैया पैसे वैसे तो आते रहेंगे, खाना खाना तो जरूरी है ना।
ओए shinchan बिल्कुल सही कह रहा है, खाना खाना जरूरी है।
ये लीजिए सर आइसक्रीम आ चुकी है।
अरे वाह मेरी आइसक्रीम, अरे वाह कितनी बड़ी आइसक्रीम है।
अरे मैंने तो आज तक कभी इतनी बड़ी आइसक्रीम नहीं देखी। shinchan जल्दी जल्दी खा ले इसको।
ओके फेंकी भैया अब नाम नाम मजा आ रहा है, मजा आ रहा है।
ये लीजिए सर कोन वाली आइसक्रीम।
हे यार ये कोन वाली आइसक्रीम तो बहुत ही बढ़िया लग रही है। हम नम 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 नम।
ओए मेरा बर्गर भी आ गया, बड़ा बड़ा बर्गर, मैं इसको खाऊंगा। आम नम नम नम। तो गाइस अभी यहाँ पर तीनों के ऑर्डर यहाँ पर आ चुके हैं, बड़ा बर्गर, कोन वाली बड़ी आइसक्रीम और shinchan की आइसक्रीम। जल्दी जल्दी खत्म करो, हमारे पास टाइम बहुत ही कम है।
अरे फेंकी भैया रुको तो सही, मजे तो लेने दो।
ओए मजा आ रहा है, ये बर्गर तो बहुत टेस्टी है। अरे जैक के बच्चे जल्दी खा ले जब तक मैं पैसे पूछता हूँ। आंटी पैसे कितने हुए?
अगर तुम मुझे आंटी नहीं बोलते तो मैं तुमसे बहुत कम पैसे।
लेती, पर अब तो मैं पूरे पैसे लूंगी।
अरे मुझे दिक्कत नहीं है, मेरे पास 100 मिलियन डॉलर्स हैं।
अच्छा तो ठीक है, तुम्हारे हो गए 15 मिलियन डॉलर्स।
क्या 15 मिलियन डॉलर्स आइसक्रीम और बर्गर के?
हाँ, क्योंकि ये स्पेशल आइसक्रीम बर्गर है, कितने ज्यादा बड़े। ये बर्गर है 5 मिलियन डॉलर्स का और वो दोनों आइसक्रीम भी 5-5 मिलियन डॉलर की है।
अरे ये कौन सी ऐसी आइसक्रीम है जो 5 मिलियन डॉलर्स की है? मैंने आज तक नहीं देखी। पर गाइस कोई बात नहीं, आज मेरे पास बहुत सारा पैसा है तो फटाफट से इनको इनके 15 मिलियन डॉलर्स दे देते हैं। ये लो आंटी आपके 15 मिलियन डॉलर्स। तो गाइस पेमेंट यहाँ पर हो चुकी है। अरे तुमने खा लिया, चलो हमारे पास बहुत ही ज्यादा कम टाइम बचा है। इन्होंने मेरा आधे से ज्यादा टाइम यहाँ पर वेस्ट कर दिया, जल्दी चलो। अरे बेकी मैं अब हम कहाँ जाने वाले हैं? shinchan अब हम एक बहुत ही जरूरी काम करने जाने वाले हैं जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बिना कुछ नहीं होता। तो फटाफट से चलते हैं, सारे के सारे पैसा आज हम उड़ा कर रहेंगे।
ओए फ्रैंकलिन, तेरे पास बहुत कम टाइम बचा है पर पैसा बहुत सारा है।
अरे मुझे पता है तुम्हारी वजह से सब ये हुआ है, इतना ज्यादा टाइम लगा दिया खाना खाने में, अब मेरे पास बहुत कम टाइम बचा है। तो गाइस सर अभी मैं ये टैक्सी बहुत देर से चला चला कर परेशान हो चुका हूं, तो अब बारी आ चुकी है एक नई गाड़ी खरीदने की। अब मेरे पास इतना सारा पैसा है तो नई गाड़ी खरीदना तो बनता है।
अरे टैक्सी वाले इधर क्यों आ रहा है, निकल यहाँ से।
अरे मैं टैक्सी वाला नहीं हूँ, वो तो मैं भाड़े पर लेकर आया हूँ। मुझे खरीदनी है एक नई नई गाड़ी और यहाँ पर तो मुझे कुछ खतरनाक खतरनाक गाड़ियां दिखाई दे रही है, जैसे कि ये विंटेज कार और यहाँ पर तो एक बढ़िया सी बुगाटी भी है। अरे देखिए मैं इधर आओ, इधर आओ। अभी क्या हो shinchan? और ये क्या, ये गाड़ी तो पूरी की पूरी पैसों से बनी हुई है। ये तो सही में बहुत ही खतरनाक लग रही है, मैं तो यही खरीदूंगा। अरे देखिए मैं, मैं तो बुगाटी खरीदूंगा। हाँ shinchan तो बुगाटी खरीद ले।
ओए मुझे तो विंटेज कार पसंद है, मैं ये खरीदूंगा।
हे भैया, हम्म, आपकी विंटेज कार को मेरी रॉकेट कार पीछे छोड़ देगी।
ओए मुन्ना आजा रेस करते हैं। अरे रुक जाओ रुक जाओ, तुम गाड़ियां तो पसंद करते जा रहे हो, पैसे किसके पास हैं?
हे यार, तुम्हें लगता है हम गरीब हैं? हम्म, फ्रैंकलिन के पास आज बहुत सारा पैसा है।
हाँ अंकल मेरे पास बहुत सारा पैसा है, आप फटाफट से सारी गाड़ियां निकालो। तो गाइस अभी आप देख सकते हो चारों गाड़ियां यहाँ पर निकल चुकी है। shinchan की बुगाटी, मेरी ये मनी कार, जैक की विंटेज कार और ऑगी के लिए रॉकेट कार। अंकल कितने पैसे हुए?
इन चारों गाड़ियों के मिलाकर हो गए 40 मिलियन डॉलर। एक गाड़ी 10 मिलियन डॉलर की है।
40 मिलियन मुझे चलेगा, पर एक सेकंड, मुझे वो बाहर वाली गाड़ी भी चाहिए, वो मुझे बहुत खतरनाक लग रही है।
ओए फ्रैंकलिन, उस गाड़ी का क्या करेगा?
वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। अंकल वो कितने की है?
वो भी 10 मिलियन डॉलर्स।
तो टोटल 50 मिलियन डॉलर्स यहाँ पर हो चुके हैं। ये लो अंकल आपके 50 मिलियन डॉलर्स। तो गाइस सारे के सारे ब्रीफ केस भर के अंकल को हमने यहाँ पर सारा पैसा दे दिया है और ये सारी गाड़ी अभी यहाँ पे हमारी हो चुकी है। सबसे पहले मुझे ये वाली गाड़ी चलानी है। और गाइस अभी आप देख सकते हो फ्रैंकलिन, जैक, ऑगी और shinchan सब के सब साथ में अपनी गाड़ियों में घूमने निकल चुके हैं। कितना ज्यादा मजा आ रहा है इन गाड़ियों में घूमने।
ये मनी कार तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है।
अरे फेंकी भैया अब तो बताओ आपने वो खतरनाक वाली गाड़ी किस लिए ली है?
वो गाड़ी मैंने इसलिए ली है क्योंकि गाइस आपको याद हो कि मेरी सारी बाइक्स चोरी हो चुकी थी, तो जिसने मेरी बाइक चुराई थी उसका मैंने पता कर लिया है। मैंने एक एजेंट हायर किया, एक डिटेक्टिव, जिसको मैंने दिए पांच मिलियन डॉलर्स और पांच मिलियन डॉलर्स में उसने मुझे बता दिया है किसने मेरी गाड़ी चुराई थी, और वो थे बालास गैंग वाले बंदे। तो गाइस इस गाड़ी का यूज करके हम उस बालास गैंग वालों बंदों को उनकी हालत हम खराब करने वाले हैं। तो फटाफट से इसको लेकर चलते हैं बालास गैंग के अड्डे पर। और गाइस आप देख सकते हो अभी हम इस खतरनाक सी गाड़ी को लेकर जाने सीधा बालास गैंग के बेस पर। तुम्हारी ऐसी की तैसी मैंने नहीं छोड़ने वाला। ये लो, आज मैं सारे के सारे बालास वालों को मारने वाला हूं। इन्होंने मेरी बाइक चुराई थी, मैंने बहुत ही बुरा मारूंगा। ये लो।
अरे बड़े लोगो, ये कौन आ गया? हमला करो, हमला।
तुम्हारी ऐसी की तैसी मेरे पर हमला करोगे, मैं इनकी सारी की सारी गाड़ियां डिस्ट्रॉय करने वाला हूं। आज तो इनमें से कोई नहीं बचने वाला, आज सब के सब बालास वाले खत्म होकर रहेंगे। या, ये ले। अरे एक सेकंड, ये पुलिस कहां से आ गई? पुलिस वालों मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मेरे रास्ते से हट जाओ। ये गाड़ी सही में बहुत ही खतरनाक है। आज हम सारे पुलिस वालों को मार देंगे, जो भी हमारे बीच में आएगा बालास गैंग के, वो सब के सब मरने वाले हैं, क्योंकि मैं जिन सबको खत्म करने वाला हूं। तुमने मेरी गाड़ी चुराई थी, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ये लो। तो गाइस सर गाड़ी से तो इनकी हालत खराब कर दी, अब थोड़ी आरपीजी की बारी। ये लो, ये लो, मेरी बाइक चुराओगे, अगली बार कभी भी मेरी बाइक मत चुराना। इन सबको यहाँ पर अपन खत्म कर देंगे। तो गाइस सर बालास गैंग वालों की हालत तो यहाँ पर खराब हो चुकी है। ये पुलिस वाले क्यों मेरे पीछे पड़े मुझे समझ नहीं आया। अबे जाओ ना यहाँ से, मुझे लगता है यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि मेरा बदला तो यहाँ पर पूरा हो चुका है। उनके पूरे बेस की, उनके पूरे कॉलोनी की, जो भी इनका एरिया है उसकी पूरी हालत हमने यहाँ पर खराब कर दी। तो चलो फटाफट से यहाँ से निकल लेते हैं। अभी हमें और भी बहुत सारा पैसा उड़ाना बाकी है और टाइम मेरे पास बहुत ही कम है।
अरे फेंकी भैया आपने ये ट्रक क्यों खरीदी है वो तो बताओ।
SHINChan वो तुझे अभी पता चलने वाला है।
ओए फ्रैंकलिन, तेरे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है।
अरे हाँ आ जाओ आ जाओ,
तुझे अभी भी ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स और उड़ाने हैं।
तुम टेंशन मत लो, मैं सारे के सारे पैसे उड़ाने वाला हूँ।
अरे बताओ बेटा क्या चाहिए?
जैक, SHINChan, ऑगी, तुम तीनों को कुछ भी चाहिए तो ले लो जल्दी जल्दी।
ओए हमने खाना खाया तो था, तुझे फिर से भूख लग गई।
अरे मुझे भूख नहीं लग रही, तुमको कुछ लेना है तो लो। अंकल इस दुकान में जितनी भी खाने की चीजें मुझे वो सारी की सारी चाहिए। खाने पीने की कोल्ड ड्रिंक, चिप्स, सॉस, आटा, दूध, जो भी है मुझे वो सब का सब चाहिए।
अरे क्या शादी है क्या बच्चे?
अरे अंकल शादी नहीं है, आप फटाफट से दो ना।
ओए फ्रैंकलिन ये क्या कर रहा है, सब चीजें क्यों ले रहा है?
अरे तुम्हें पता चल जाएगा, रुको तो सही। अंकल बाहर ट्रक पड़ा है, जल्दी जल्दी सब का सब खाली करवा दो।
Okay okay.
मेरी बात सुनो जैक, ऑगी और shinchan, तुम तीनों जब तक इस ट्रक में सामान भरवाओ मैं एक और काम करके लाता हूँ।
अरे बेकी आप कहाँ जा रहे हो, बता के तो जाओ।
अरे shinchan तू बस सामान भरवा ट्रक में, मैं आ रहा हूँ।
ओए याद रखना तेरे पास टाइम बहुत कम है, अभी भी बहुत पैसा खर्च करना बाकी है।
अरे मुझे पता है बहुत पैसा खर्च करना बाकी है, तो गाइस सारा का सारा खाने का सामान तो हम ट्रक में भरवा रहे हैं, पर उससे पहले मुझे एक और काम करने जाना है। तो गाइस अभी मैं जाने वाला हूँ इस खतरनाक से शोरूम में, क्योंकि गाइस मुझे यहाँ पर चाहिए बहुत सारी बाइक्स। अब आप सोच रहे होंगे कि इतना सारा खाना मैंने लिया वो किसके लिए, अभी आपको थोड़ी देर में पता चलने वाला है। हेलो मैडम, मुझे चाहिए बहुत सारी बाइक।
आइए सर आइए, यहाँ पर बहुत सारी बाइक आपको मिलने वाली है। हमारे पास यहाँ पर एक से एक सुपर बाइक है।
इन सुपर बाइक को देख देख कर तो मुझे अपनी बाइकों की याद आ रही है, पर कोई बात नहीं, बदला हमने ले लिया है। मुझे सुपर बाइक नहीं चाहिए, मुझे ऐसी बाइक चाहिए कि एक नॉर्मल आदमी औरत सबका सब चला पाए। यहाँ पर तो कोई सी भी बाइक नहीं है। आपके पास कोई अच्छी बाइक है फिर या फिर नहीं? एक सेकंड, ये बाइक बढ़िया लग रही है।
अरे सर ये वाली बाइक तो एकदम बेस्ट सेलर है, हम पूरे महीने में इसके पूरे दस पीस बेचते हैं।
क्या सिर्फ दस पीस? मुझे इसके तीन सौ पीस चाहिए, मुझे ऐसी सेम टू सेम तीन सौ बाइक चाहिए।
क्या तीन सौ बाइक?
हाँ थ्री हंड्रेड। अरे मिलेगी कि नहीं बताओ, वरना मैं पास वाले शोरूम में जाता हूँ।
अरे सर मिल जाएगी, टेंशन क्यों लेते हो? बताइए सर कब आपको चाहिए?
अरे अभी के अभी चाहिए।
क्या अभी क्या अभी? रुको सर, मुझे जल्दी से फोन करके मंगवाने दो। हेलो इमरजेंसी है, मुझे तीन सौ बाइक चाहिए, जल्दी भेजो। सर आप टेंशन मत लीजिए, आपकी बाइक पाँच मिनट में आने वाली है।
बहुत बढ़िया। और गाइस अभी आप देख सकते हो सारे की सारी बाइक लेकर हम लोग वापस से पहुंच चुके हो सुपर मार्केट की तरफ, जहां पर मैंने ऑगी, जैक और shinchan को बोला था खाने का सामान भरने के लिए। क्या सारा काम हो गया क्या जैक?
ओए हमने सारा काम कर दिया। ओए हमने तो सारा का सारा खाना भर दिया ट्रक के अंदर, अब बता करना क्यों है?
अरे रुको रुको बताता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो पूरा का पूरा स्टोर यहाँ पर खाली हो चुका है, हर एक शेल्फ यहाँ पर खाली हो चुकी है, कुछ भी नहीं छोड़ा। Thank you uncle. Jack इनको फटाफट से पेमेंट कर दे, पांच मिलियन डॉलर्स इनको दे दे।
ओए ठीक है।
तो गाइस अब इन अंकल को पांच मिलियन डॉलर्स हमने यहाँ पर दे दिए सारे के सारे खाने के लिए। अब तुम फटाफट से ट्रक के अंदर बैठ जाओ और हमें कहीं बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह जाना है।
ओए फ्रैंकलिन, पर पैसों का क्या?
अरे पैसे खत्म हो जाएंगे, तुम चलो तो सही। तो गाइस अभी आप देख सकते हो जैक और ऑगी हमारे पीछे पीछे आ रहे हैं।
अरे बेकी भैया आप इस वाली ट्रक के अंदर क्या लेकर आए हो?
shinchan अभी तुझे पता चल जाएगा। तो गाइस फटाफट से इन दोनों ट्रकों को लेकर चलते हैं एक सीक्रेट लोकेशन पर, जहां पे मुझे सबका सब सामान देना है।
अरे बेकी भैया कहाँ पर?
अबे shinchan पता चल जाएगा, रुक तो जा। चलो फटाफट से चलते हैं। और गाइस आप देख सकते हो इन दोनों ट्रक्स को लेकर आ चुके हैं हम अपनी लोकेशन पर।
अरे बेकी भैया हम यहाँ पर क्यों आए?
अरे shinchan क्योंकि ये सारे की सारी चीजें इनके लिए। गाइस ये सारे के सारे गरीब लोग हैं जिनके पास ज्यादा चीजें हैं नहीं, ये यहाँ पर इन टेंटों में रहते हैं, तो इसलिए मैं उनके लिए वो सारा का सारा खाना और वो सारी की सारी बाइक्स लेकर आया था। जल्दी जल्दी सब बाहर निकालो।
और गाइस आप देख सकते हो हमने यहाँ पर सारा का सारा सामान निकाल दिया है, पूरा का पूरा खाना, फ्रूट्स, मेडिसिन, सब की सब चीजें। और यहाँ पर वो सारी की सारी बाइकें जो मैंने खरीदी थी।
ओए अच्छा फ्रैंकलिन, तू बाइक खरीदने गया था?
हाँ जैक, मैं बाइकें खरीदने गया था और इसी के साथ हमने अपना सारा का सारा पैसा भी खर्च कर दिया, वो भी टाइम के अंदर।
अरे बेटा बहुत बहुत शुक्रिया हमारी मदद करने के लिए।
हाँ, हमारी मदद करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
अरे फेंकी मैं आपने तो सबकी मदद कर दी। हाँ shinchan, अब इतने सारे पैसे हमें मिले थे तो सबकी मदद करना तो जरूरी था, इसलिए गाइस हमने इन सारे लोगों को इनके साल दो साल का खाना और घूमने फिरने के लिए और काम करने के लिए बाइक यहाँ पर दे दी है। एक काम करो, ट्रक भी तुम ही रख लो, इसको बेचो या फिर इसमें काम करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
अरे बेटा बहुत बहुत शुक्रिया, हमारी कोई मदद नहीं करता पर तुमने हमारी मदद करी, तुम तो बहुत ही अच्छे आदमी हो बच्चे।
अरे thank you thank you. अब मैं इतना भी खास नहीं तो गाइस सारे लोगों की यहाँ पर मदद हो चुकी है। और अब आपको दिखाता हूँ एक और सीक्रेट चीज। तो आपको याद होगा कि मेरी चारों की चारों बाइक चोरी हो चुकी थी, इसलिए मैंने यहाँ पर खरीद ली एक खतरनाक सी बाइक जिसकी प्राइस उन, उन चारों का डबल है। मतलब ये बाइक हवा में उड़ती है, इसलिए ये बहुत ही ज्यादा महंगी। आप देख सकते हो इसके अंदर बूस्ट लगाने में भी बहुत ही ज्यादा मजा आता है। ये बाइक थी टोटल फाइव मिलियन डॉलर की अकेली बाइक मैंने खरीदी थी। सही में ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो गाइस इसी के साथ हमने सारे के सारे पैसे खर्च कर दिए 100 मिलियन डॉलर्स इन 15 मिनट्स। जैक और ऑगी ने मुझे चैलेंज दिया था और मैंने वो पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया। अगला चैलेंज हम किसको दे फटाफट से comment करके बताओ। मैं सोच रहा हूँ shinchan को 500 मिलियन डॉलर्स खर्च करने का, वो भी सिर्फ 10 मिनट के अंदर। तो अगर आप चाहे तो ये चैलेंज हम करें तो फटाफट से comment करके बता देना। और गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। पता है वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस Instagram और discord डिस्क्रिप्शन पे वहां पे जाके जाना फॉलो करना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।